तुरादे रादे फ्रेंड्स मैं वीना पाठक मुरादावाज से आज फ्रेंड्स मैं आप लोगों को अपने कैक्टस प्लांट दिखा रही है देखिए यह बनी कैक्टस है ना सुन्दर लग रहा है रेड रेड इसके उपर काटे हैं देखिए और यह यह है बनी कैक्टस इसके उपर क्रीम कलर के काटे हैं बहुत ही सुन्दर लगते हैं बहुत तेजी से बढ़ते हैं देखिए है फ्रेंड्स यह भी बहुत केजी से बढ़ता है एक दम डिवाइड होता जाता है चोटे-चोटे पॉट में लगी है यह पैंसिल कैक्टस है यह भी मैंने बहुत चोटी सी कटिंग लगाई थी देखिए इस पर चोटे-चोटे से इसके पत्ते हैं यह भी बहुत सुन्दर लगता है एक यह है फ्रेंड्स इसका नाम मुझे नहीं मालूम है यह भी बहुत सुन्दर है में छोटी-छोटी सी कटिंग लाई थी यह चोटे-छोटे से इनके जैसे इस पर यह लगा हुआ है इतना बड़ा लाई थी इसका बेबी प्लांट नर्सरी से फिरी में कोई भी कैक्टस यह मैंने करीदे नहीं है और एक देखिए यह लगा है इसमें यह रेड कलर का फूल भी आ रहा है जूम करके दिखाती हूं आपको देखिए इसमें फूल आ रहा है इसका रेड कलर का यह भी बहुत सुन्दर लगता है देखने में पहली बार यह फूल आया है अभी छोटे-छोटे ही ही है देखिए हैं फ्रेंट्स काफी सारे हैं मेरे पास कैक्टस और कोई भी मैंने खरीदे नहीं है यह बहुत छोटे-छोटे बेबी प्लांट इनके नर्सरी से मांग कर लाई थी मैं और यह अब इतने बड़े-बड़े हो गए है एक यह है यह मैंने अपनी फ्रेंट से ली थी इसकी कटिंग देखिए यह कटिंग लगाई थी छोटी सी उसके बाद यह इसके उपर नियू ग्रोथ है इसकी यह किसी की यह कटिंग लगा दी थी अगला यह है यूफोर विया मिली किंग आफ थॉर्ण्स यह तो बहुत ही कॉमन है ज्यादा तर सबके गार्डन में होते हैं यह कि बारिस में कितने घने हो गए हैं बहुत बुशी है इस पर जब रैट कलर के फूलों से यह भड़ जाता है तो यह भी बहुत सुन्दर लगते है यह मेरे कुछ कैप्टस प्लांट थे जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर की हैं फ्रेंट्स आपको मेरी वीडियो पसं चैनल पर नए है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए रादे रादे फ्रेंट्स